नमस्कार, आप सभी का मेरे इस चैनल रोचक कथाएँ में पुनः स्वागत है। आज मैं आपको ओणम पर्व की एक पौराणिक कथा बताने जा रहा हूं, तो देर नहीं करते, शुरू करते हैं आज की कथा। ऐसी पौराणिक मान्यता है कि एक समय में महाबली नाम का असुर राजा हुआ करता था। वह अपनी प्रजा के लिए किसी देवता से कम नहीं था। अन्य असुरों की तरह वह तपोबल से कई दिव्य शक्तियां हासिल कर देवताओं के लिए मुसीबत बन गया। देवताओं में किसी के पास भी महाबली को परास्त करने का सामर्थ्य नहीं था। राजा महाबली ने देवराज इंद्र को हराकर स्वर्गलोक पर अपना अधिकार कर लिया। पराजित इंद्र की स्थिति देखकर देवमाता अदिति ने अपने पुत्र के उद्धार के लिए श्री भगवान विष्णु की आराधना की। आराधना से प्रसन्न होकर श्री हरि प्रकट हुए और बोले, देवी आप चिंता न करें, मैं आपके पुत्र के रूप में जन्म लेकर इंद्र को उसका खोया राजपाट पुनः दिलाऊंगा। कुछ समय बाद माता अदिति के गर्भ से वामन के रूप में भगवान विष्णु ने अवतार लिया। उनके ब्रह्मचारी रूप को देखकर सभी देव और ऋषि मुनि आनंदित हो उठे। वहीं राजा महाबली स्वर्ग पर स्थायी अधिकार प्राप्त करने के लिए अश्वमेघ यज्ञ करा रहे थे। यह जानकर वामन रूप धरे श्री हरि वहां पहुंचे। उनके तेज से यज्ञशाला प्रकाशमय हो गई। महाबली ने उन्हें एक उत्तम आसन पर बिठाकर उनका सत्कार किया और अंत में उनसे भेंट मांगने के लिए कहा। तब वामन रूप में अवतरित भगवान विष्णु ने महाबली से तीन कदम रखने के लिए जगह मांगी, जिसे महाबली ने स्वीकार कर लिया। वामन ने अपने एक कदम में भूलोक तो दूसरे कदम में आकाश को नाप लिया। अब महाबली का वचन पूरा कैसे हो? तब उन्होंने वचन को पूरा करने के लिए वामन के समक्ष अपना सिर झुका दिया। वामन के कदम रखते ही महाबली पाताल लोक चले गए। जब प्रजा तक यह सूचना पहुंची तो हाहाकार मच गया। प्रजा का उनके प्रति अगाध स्नेह देखकर भगवान विष्णु ने महाबली को वरदान दिया कि वे वर्ष में एक बार तीन दिनों तक अपनी प्रजा से मिलने आ सकेंगे। माना जाता है कि तब से लेकर अब तक ओणम के अवसर पर महाबली केरल के हर घर में प्रजाजनों का हालचाल लेने आते हैं और उनके कष्टों को दूर करते हैं। बोलिए वामन भगवान की जय, बोलिए राजा महाबली की जय। तो यह थी आज की कथा। आशा करता हूँ आपको आज की कथा पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।